Hello everyone, welcome to my YouTube channel Sachin education hub. आज मैं आपको Inter process profit के बारे में बताऊंगा और इसमें जो जो एडजस्टमेंट होंगी उस उसको हम प्रैक्टिकली थ्रू आज करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले Inter process profit का जो प्रैक्टिकल मैंने बनाया हुआ है आपके सामने आज सॉल्व करेंगे। उसमें कुछ एडजस्टमेंट्स हैं जो आपको पहले अंडरस्टैंड करनी होंगी, उसके बाद ही आप प्रैक्टिकल कर सकते हो। दोस्तों, आपको जो फॉर्मेट बनाना है ना Inter process profit का, वो आपको कुछ ध्यान में रखते हुए बनाना है। वो क्या है, आपको ये देखना है कि अगर आपको क्वेश्चन में ये लाइन दे दी गई है that is stock valued at prime cost, तो आपने क्या करना है, सबसे पहले ही जो आपने प्रोसेस ए या बी कोई भी अकाउंट बनाना है तो आपने इसका मतलब ये है कि जो आपका क्लोजिंग स्टॉक होगा ना वो इसके अंडर ही क्या होगा, मतलब जो भी स्टॉक है वो इसके अंडर आएंगे, यानी प्राइम कॉस्ट से पहले ही आपका ओपनिंग स्टॉक आ जाएगा और प्राइम कॉस्ट से पहले ही आपका क्लोजिंग स्टॉक माइनस हो जाएगा, यानी सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। ये आपको ध्यान में रखना है, अदरवाइज क्लोजिंग स्टॉक बाद में आता है। लेकिन आपको अब ये बात ध्यान में रखनी है कि अगर आपको ये लाइन दे दी गई है that is stock valued at prime cost, it means आपके दोनों स्टॉक इसके अंडर काम करेंगे। ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों देखते हैं सबसे पहले है that is opening stock. Opening stock process one का, प्रोसेस वन हमने देखा सेवेंटी फाइव हंड्रेड है। यहाँ पे तीन कॉलम बनेंगे, टोटल कॉस्ट और प्रॉफिट का। प्रॉफिट अभी निल रहेगा, हमने सिर्फ क्या करना है, जो हमारा टोटल है वही हमारी कॉस्ट ओपनिंग स्टॉक होगा। Similarly second that is direct material fifteen thousand और वेजेस इलेवन टू हंड्रेड। फिफ्टीन थाउजेंड, फिफ्टीन थाउजेंड हमने दोनों साइड में लिख दिया और eleven two hundred, eleven two hundred. ठीक है दोस्तों, अब पहले क्या करना है, इन सभी का क्या करना है, हमने टोटल करना है। सो, इन सभी का टोटल क्या आएगा, that is seventy five hundred, fifteen thousand and eleven two hundred will be equal to thirty three seven hundred. Thirty three seven hundred हमने क्या किया, ऐड करके लिख दिया। क्लोजिंग स्टॉक अब लेस करना है। सो, दोस्तों सबसे पहले ना इसमें जो क्लोजिंग स्टॉक है हमने वही लिखना है। प्रोसेस ए का इसमें कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। प्रोसेस ए का क्लोजिंग स्टॉक जो हमें दिया है हमने एज इट इज लेस कर देना है। हमने लेस किया, it will be equal to thirty thousand हमने लिख दी। प्रोडक्शन ओवरहेड कितने थे, टेन फाइव हंड्रेड, टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हमने दोनों साइड में ऐड कर दिया और it will be equal to forty thousand five hundred will be in both side. दोनों की कॉस्ट फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड आ गई। अब हमने क्या करना है, प्रॉफिट। दोस्तों यहां लिखा है profit percentage on transfer price. Transfer price का मतलब होता है सेलिंग प्राइस।
हमने काम कहाँ, काम किस पर करना है, कॉस्ट के ऊपर। सो, आपके सामने है 25% मीन्स वन बाय फोर, और आपको बेसिक पता है कि अगर one by four selling price है तो it will be equal to one by third on cost. So आपने क्या करना है, कॉस्ट यानी वन बाय थर्ड लगाना है, और किसका वन बाय थर्ड लगाना है, इनका। वन बाय थर्ड अगर आपने लगाया, दैट इज 4500 का वन बाय थर्ड लगाया, it will be equal to 13500, और ये कॉलम अब खाली रह जाएगा। टोटल के अंडर 13500 आएगा, और प्रॉफिट अब आया है तो प्रॉफिट के कॉलम में आएगा। ये दोनों चीजें हमने ऐड की और it will be equal to 54,000 total आया, 4500 आपका कॉस्ट आई और 13500 आपका प्रॉफिट आया, और इन दोनों का ऐड करके देख लो, ये आपके इक्वल आएगा। ये दोनों चीजें अगर आपके दोनों के ऐड करके इक्वल आ गई, समझो ये आपका एक्यूरेट आंसर है। अब आते हैं, यहां हमने क्या किया, ट्रांसफर कर दिया, ट्रांसफर हमने जो आया वही कर दिया, और इसी के साथ हमने अपना जो प्रोसेस अकाउंट है ए का वो फिनिश कर लिया। अब ये क्या करना है, हमने ट्रांसफर भी करना है। सो हम पहले ट्रांसफर करते हैं। ये देखिए लिखा हुआ है प्रोसेस वन। प्रोसेस वन में हमने क्या किया, 54,000, 4500 एंड 13,500 हमने लिख दिया। अब इसका ओपनिंग स्टॉक दिया, ये ध्यान देना, अब ध्यान देने वाली चीज है, ध्यान से सुनो। आपके पास ओपनिंग स्टॉक है 9000, अब यहां दिया हुआ है प्रॉफिट 1500। हम सबसे पहले प्रॉफिट लिखेंगे और 9000 टोटल में लिखेंगे, ये बात ध्यान में रखना। अब जो गैप बचा ना हमने वो लिखना है, यहां 9000 नहीं आएगा, 1500 हमें दिया था, 9000 दिया था, जो डिफरेंस आएगा it will be equal to this. So यहां पे हमने एडजस्टमेंट ध्यान से करनी है। 1500 किया, 7500 आपके पास क्या आई, इसकी कॉस्ट आई। ठीक है दोस्तों, इतना क्लियर हो जाएगा आपको। सेकंड आता है मटेरियल। मटेरियल कितना था, 15750, इसको दोनों कॉलम में लिख दो, प्रॉफिट अब नील हो जाएगा। 11250 अब हमारे वेजेस हैं और it will be equal to nil. और सारा टोटल करने के बाद अब डिफरेंस आएगा 9000, 54,000, 15,750 और 11,250, it will be equal to 90,000। और सेकंड का अब डिफरेंस आएगा, सेकंड का आपके पास अब चेंज आएगा थोड़ा सा, क्योंकि आपके पास अब जो आया था ना 7500, 4500, 15,750 and 11,250, that is 75,000, और it will be equal to 15,000।
सेवेंटी फाइव और फिफ्टीन ये आपके सामने ये सारा करने के बाद अब आएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड और it will be equal to fifteen thousand. ये दोनों का ऐड करके देख लो, आपके पास नाइन्टी थाउजेंड आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक अब यहाँ पे कैलकुलेट करना है, क्योंकि दोस्तों एक बार आपने क्लोजिंग स्टॉक जो था वो आपने कर लिया क्योंकि वो आपका एक्यूरेट था, लेकिन दूसरी बार जब आपने ट्रांसफर किया है ना और उसमें कुछ प्रॉफिट भी छिपा, छिपा होगा, उसे प्रॉफिट को निकालने के लिए हमने क्या करना है, that is calculate closing stock करना है। और उसमें आपको क्या करना है, that is ये फॉर्मूला लगाना है। जितनी आपकी कॉस्ट है उसे डिवाइड करना है टोटल कॉस्ट के साथ और क्लोजिंग स्टॉक के जितने यूनिट दिए होंगे, मतलब जितनी कॉस्ट दी होगी उसके साथ। अब यहाँ देखो कॉस्ट कितनी है सेवेंटी फाइव और टोटल कितना है नाइन्टी थाउजेंड। सेवेंटी फाइव और टोटल है हमारे पास नाइन्टी थाउजेंड और क्लोजिंग स्टॉक कितना है फोर्टी फाइव। कैलकुलेशन कर लो आप, seventy five thousand divided by ninety into forty five hundred, it will be equal to three seven four nine. That is हम थ्री सेवन फाइव जीरो लिख देते हैं ताकि राउंड ऑफ हो जाए। यानी थ्री, ये तो हमारा फोर्टी फाइव हंड्रेड रहेगा जो है टोटल में यही रहेगा, इसमें थ्री सेवन फाइव जीरो आ जाएगा और जो बच गया ना it will be equal to profit, ये ध्यान में रखना। यानी फोर्टी फाइव हंड्रेड में अगर आपने थ्री सेवन फाइव जीरो लेस कर दिया और सेवन फिफ्टी का आपके पास क्या आ गया प्रॉफिट। अब ऐड कर दो, ऐड करने के बाद ओ सॉरी लेस कर दो नाइन्टी थाउजेंड फोर्टी फाइव हंड्रेड और ये सॉरी मैंने लेस करना था, दैट इज एट्टी फाइव फाइव हंड्रेड, इसका बन जाएगा seventy five thousand minus thirty seven fifty, it will be equal to seven one two five zero और थर्ड का बन जाएगा फोर्टीन टू फिफ्टी। अब इतना आ गया। अब हम करते हैं प्रोडक्शन ओवरहेड कितनी है फोर्टी फाइव हंड्रेड, दोनों फोर्टी फाइव हंड्रेड, यहाँ पे फोर्टी फाइव हंड्रेड आ गया, यहाँ पे फोर्टी फाइव हंड्रेड आ गया, लेकिन यहाँ पे निल रहेगा। दोनों ऐड कर दो, दैट इज एट्टी फाइव फाइव हंड्रेड में से फोर्टी फाइव हंड्रेड ऐड किया तो नाइन्टी थाउजेंड अगेन। सिमिलरली सेकंड में सेवन टू फिफ्टी में से फोर्टी फाइव हंड्रेड ऐड किया तो सेवेंटी फाइव सेवन फिफ्टी, ठीक है, और इसमें आपका सेम रहेगा टू फिफ्टी। इन दोनों को ऐड करके देख लो, it will be equal to ninety thousand, ये याद रखना। लेकिन अभी पड़ा है ग्रॉस प्रॉफिट, तो उससे भी कैलकुलेट करना है और उसे कैसे कैलकुलेट करना है। सिमिलरली आपको क्या ध्यान में रखना है, सेलिंग और कॉस्ट। आपके पास ट्वेंटी परसेंट है, twenty percent it means selling price अगर ट्वेंटी परसेंट है one by five, one by five तो it will be equal to one by four on cost. हमने क्या करना है, जो आया है उसे वन बाई फोर कर देना है। दैट इज अगर नाइन्टी थाउजेंड है तो उसका वन बाई फोर क्या आएगा, ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड आपके पास इसका प्रॉफिट आएगा और ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड आपके पास ये आएगा।
ऐड कर दो, आपके पास आया double one two five hundred, इसका सेवेंटी फाइव सेवन फिफ्टी आपके पास ये आया, और इसे अब ऐड कर दो, that is twenty two five hundred में से फोर्टीन टू फिफ्टी ऐड किए तो थर्टी सिक्स सेवन फिफ्टी आपके पास ये आया। अब इन दोनों को ऐड करके देख लो, आपके पास ये आ जाएगा, वेरीफाई हो जाएगा। ठीक है, अब इसे ट्रांसफर कर दो यहाँ पे ताकि हम फिनिश्ड बना सकें, और थर्टी सिक्स सेवन फिफ्टी ये अकाउंट हमारा हो गया close, thirty six seven fifty account में। आ, सबसे पहले है that is opening stock. सो सबसे पहले आप चलो पहले ट्रांसफर कर लो, that is eleven two five hundred, seven five seven fifty and thirty six seven fifty, ये तीनों चीजें हमने ट्रांसफर कर ली। अब आते हैं ओपनिंग स्टॉक की एडजस्टमेंट पे, कैसे करना है आपको पता है। जो होगा टोटल वो तो आपने टोटल कर देना है, that is twenty two five hundred TCP, that is twenty two five hundred cost. अब ये कैसे फाइंड आउट करना है, that is eighty two fifty आपका क्या है प्रॉफिट, इसमें जो डिफरेंस निकलेगा it will be equal to fourteen two fifty, ये आपका क्या बन जाएगा, that is opening cost, opening stock की कॉस्ट। इतना आ गया। अब इन, इन दोनों को हमने ऐड कर दिया, that is it will be equal to one lakh thirty five thousand, it will be equal to ninety thousand और it will be equal to forty five thousand. ये तीनों चीजें हमने लिख दी। अब दोस्तों क्लोजिंग स्टॉक जैसे हमने पीछे प्रोसेस टू का निकाला था वैसे ही हम इसका भी निकालेंगे। कैसे, that is सबसे पहले इसका देखिए क्लोजिंग स्टॉक के यूनिट्स ये हैं, मैंने यहाँ आपके सामने देखा हुआ है। फॉर्मूला क्या है, cost over total into closing stock. Cost कितनी है नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है, नाइन्टी थाउजेंड हमने क्या किया, that is ninety thousand divided by one thirty five जो हमारी टोटल थी, इंटू टू फिफ्टी, इलेवन टू फिफ्टी। ये तीनों चीजें हमने जब कर दी तो it will be equal to thirty seven fifty, sorry it will be equal to ninety thousand divided by one lakh thirty five thousand into eleven two fifty, seventy five hundred. It will, ये हमारा डिफरेंस होगा सेवेंटी फाइव हंड्रेड आपका क्या आया यहाँ पे, तो पहले लिख लो आप इलेवन टू फिफ्टी जो आपका टोटल था, उसके बाद सेवेंटी फाइव हंड्रेड जो आपका आया, और दोनों का डिफरेंस बनेगा that is thirty seven fifty, ये प्रॉफिट है। ठीक है दोस्तों, इतना क्लियर हो जाएगा। अब हम ऐड करेंगे दोनों को तो it will be, sorry less करना है हम दोनों को, हमने दोनों को लेस किया और इसका आंसर आएगा that is one lakh twenty three seven fifty.
इसका आएगा एट्टी टू फाइव हंड्रेड और it will be equal to forty one two fifty. अब दोस्तों मेन पॉइंट थे जो हमारे क्लियर हो गए। अब जीपी, यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है, अब यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं, ये कैसे निकलेगा ध्यान से देखो, नीचे दिया होगा आपको फिनिश्ड में। अब सेल्स दी होंगी, सेल्स कितनी है वन लाख फोर्टी थाउजेंड। हमने क्या किया, टोटल में वन लाख फोर्टी थाउजेंड लिख दिया, यहां से इसको लेस कर दो तो it will be equal to GP. So हमने क्या किया, वन लाख फोर्टी थाउजेंड में से वन लाख ट्वेंटी थ्री जितना था दैट इज सेवन फिफ्टी, वो हमने लेस कर दिया, it will be equal to sixteen two fifty जो हमारा प्रॉफिट आया। ये दोनों करने के बाद हमारा प्रॉफिट आया। अब इन दोनों को ऐड कर दो और it will be equal to one lakh forty thousand. One lakh forty thousand आपका टोटल पहले का आया, इसमें आपका एट्टी टू फाइव हंड्रेड ही रहेगा और इसमें आपका चेंज हो जाएगा that is sixteen two fifty plus forty one two fifty, fifty seven five hundred का आपको क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ तीनों प्रोसेसेस में, एट्टी टू फाइव हंड्रेड और फिफ्टी सेवन फाइव हंड्रेड। ये तीनों चीजें आपने अकाउंट में बंद कर देनी है और आपका अकाउंट हो जाएगा क्लोज। ठीक है दोस्तों, ये था आपका Inter process profit. कोई इतना डिफिकल्ट नहीं है, आपको ध्यान में क्या क्या रखना है। आप I recap again, opening stock को आपने एडजस्ट करना है, प्रोडक्शन ओवरहेड को ध्यान में रखते हुए आफ्टर प्राइम कॉस्ट करना है ऐड, और इसमें जो प्रॉफिट ओपनिंग स्टॉक का वो एडजस्ट करना है। ट्रांसफर प्राइस पे आपको जीपी है जो वो ध्यान में रखते हुए कॉस्ट में बदलना होगा, और क्लोजिंग स्टॉक की कैलकुलेशन। ये तीन चार चीजें हैं जो आपको क्या करना है, Inter process profit निकालने में काम आएंगी। ठीक है दोस्तों, these was all about today. Next हमारा टॉपिक होगा equivalent production is a very important topic. So see you again, thank you very much, have a nice day.